एक वर फेर चैनल रितेश लखी अनप्लाग देविच एक होर खास रिपोर्ट लेगे हाजरां ते आज मैं गाल करांगा एक बहुत ही अजीब गरीब जहे मामले दी कैसा मामला जो कि पंजाब देविच अनमनोखी तशद्दत ते फेक एंकाउंटर जैने की चूठे मुकाब पाई जान दे सन ते लखा लखा रुपया दा जड़ा एवार्ड मनी जिसनू कहन देने उसनू बटो रहा जानता सी इस तो पहला दी अपने रिपोर्ट देविच मैं तफसील देना दास चुकाएं भी किस तरीक के नाल 1999 ते नबे आउदया आउदया पंजाब देविच ज अवार्ड ते अवार्ड लेंदा जड़ा रिवास सी या फिर ऐसे चूठे मुकाबले दिखाके नौजवान बेदोशे नौजवान नूँ मार देना ते वड़े वड़े वखवादियां दे ना दे उत्ते उना दिया लाशा नू रेकोगनाईस करके यानून दे निशान भ अज मैं जिस केज दिकाल करन जा रहे हैं ओ है काला अफगाना गुर्दासपूर जिले दे इक पिंड दे नौजवान जो कि उस वक्षब्वी साला दा नौजवान सी 1994 दा एक कटना करम या वाक्या है सुखपाल सिंग इस दा ना सी ओ सुखपाल सिंग जो की 13 अगस्त 1994 नू लेके जा देने हैं उस तो बाद आज तक सुखपाल सिंग दा कोई भी आता पता नहीं है तो उस दे कारदया दा एक दावा है कि सुखपाल सिंग मार चुका है लेकिन परमराज सिंग उम्रानंगल जो की उस वक्त SPD रोपड दे विच आने की SP डेटेक्टिव रोपड दे तैनात सन उना दे उते इलजाम एदूशन लगेने ए मामला बहुत अख़बारान या सुर्खियां दे विच कटना करम दे विच रहा है हाई कोड ने इस पर मामले दोते बहुत सक्त नोटिस भी लेया थे कई अलाग अलाग सिटना भी इस मामले दे बढ़िया ने इस सारी गलना बातना पॉल्रेडी पब्लिक डोमेन दे विच ने की होया हो सकता है इस पूरे कटना करम दे विच आज मैं उस दी तफसील भी जामांगा ते किस तरीके नाल साला दर साल इस पूरे मामले दे विच नया नहीं हो सक्या है इस केश दी सब तो बड़ी तरासदी एह है वी 13 अगस्त 1994 दा एक अटना करम जदो सुखपाल सिंग नो उस दे करोंग पुलस वाले चुक के ले जान दे ने ते उस तो बाद दिन कई हफते कई महीने कई साल ते कई तहाक के बीतन उपरंत साल 2016 दे विच यानि की 22 साल बाद एक F.I.R. दर्ज किती जान दी है इस तो ब 20 साल लाग जंद ने ते उना बाद ऐस साला दे विच इस नौजवान दे परिवार नो उस दे मापया नो उस दी पतपनी नो किस संकट दे विचें किस दुखान दे विचें गुजरना पे उस दा अंदाजा आसी ते तो उसी कील आ शकांगे लेकिन सुक्पाल सिंग दा केस बड़ा टिपिकल है क्योंकि इस केश नो इस रिपोर्ट्ग दा हिस्सा बनान्दा सबाब या कारण इस वास्थे चुण Kenya गया है क्योंकि इस केश दे विच साघे पूरे उस सिस्टम दे तरास दी परिबाशत हुन दी है ओ तरास दी जो की कितना किते साथे सिस्टम दे विच उना लूप होल्स नूं होर मैगनिफाई करके थोड़े सामने राख दी है जिस दी बदालत इस तरीके दे अपरादिक मांसिक्ता वाले अफसर जड़े हैगे ने उन लगातार साल दर साल तरक्यां हासल कर दे रहे इना चूठे मुकावलें दे सिर दे उत्ते ओ लखा लखा रुपे दे रिवार्ड ड़कार गए आज भी ओ रिकार्ड ओ रिवार्ड उना दे ना उत्ते बोल देने उननों जड़ी तरक्यां मिलिया ने ओ जड़ी यह शौरता हासल कर गए ओ जड़े पंजाब दे आईजी लेवल दे अपदर रुपते नहीं दस्या किस तरीके ना परिवारा नों उजाड़ा गया परिवारा नों खतम करता गया लोका नों जूंदे जी गायब करता गया ते उस तो बाद अदालता दे विच पच्ची-पच्ची-थी-3-3 साला ले यह मामले लटक दे रहे तो आज इना सुखपाल सिंग्धा म मामला है ते परमराज सिंग उम्रानंगल ओ कथत तौर ते दोशी अफसर ओ मुल्जम मुल्जम अफसर मैं उसनों कहांगा जो कि इस पूरे मामले दे विच मुख सेंटल पॉइंट है इस उते आज दी साधी यह रिपोर्ट पूरी तरीके नाल केंद्रित हों जा रही है तो जाँ ने जाँ दे विच नेड़ता सी यह तरीके नाल पुलस दे आपस बशस पेचे चौक मेंटा दे लगातार पैन वाली चापे मारी ते उ सारी गल्ला माता नों कई होर मामला देवी जासी विस्तार दनार डिसकस किता है लेकिन गुर्णाम सिंग बढ़ान नों पुलस लबरी हुंती है उस दी पाल हुंती है लेकिन गुर्णाम सिंग बढ़ाला जदोना दे हाथ नहीं लगदा तर सुखपाल सिंग नूँ इस काला अफगाना दे नौजवान नूँ 26 साला दा नौजवान है जिस दी तरम पत्नी भी है जिस दे मापे भी है उन्हों पुलस चाक क विच हुंदा है ओ रोपड जिला ओ मुरिंडा कुराली दा इलाका जित थे SPD हुंदे ने परमराज सिंग उम्रानंगल ते उन्हादे उत्ते SSP कौन हुंदा है ओ ना मैं पहला ही कई रिपोर्टां विच जिकर कर चुक है अजीत सिंग संदू ओ पुलिस अफसर ओ परमराज सिंग उम्रा नंगल ए मुकाबला हुंदा है टे उस मुकाबले दे मिच गुरनाम सिंग बढ़ाला नों मारके एक बहुत बढ़ा इनाम हासल करता है परमरा सिंग उम्रा नंगल ते उस तो बाद उस नों इसी इस हुत इना mermaidorious services दे उत्ते बहाद़ी त मुजारा कर तो बाद 2015 तो बाद जड़ी चौंक विच गोली चाल दिये 14 अक्तूबर नो सुवेरे कोट का पूरा दी कटना करम या बैबल कलना उस दे विच उस अफसर दी एहम पूमिगा होंती है ते उसी विच उसनों नामजद भी किता जान दा है उस उते पर्चा भी दर्ज किता जान होंदा है जिमे की राणो सरपंच दे ड्रग्स दा केस जो की हाल विच ही सामने आया उस विच भी इस अफसर नो मुद्टल करता जाना है तो परमराज सिंग उम्रा नंगल ओ अफसर है जो की सुखपाल सिंग नो किस तरीक के नाल उस दे पुलिस वाले नो पेज के उस दे क करों चुक्किया जाना है ते फिर बतार SPD रोपड दे विच एक मुकाबले दे विच गुरुणाम सिंग बंडाला नो मुर्या होए दखाया जाना है उस दा इंकाउंटर कारता जाना है लेकिन सुखपाल दे कर वाले नो शक होंदा ते गुरुणाम सिंग बंडाला दी खब गाल बात सुनेगा लेकिन फिर भी ये परिवार अपनी लड़ाई लड़ा जाना है लेकिन कई साल ते एक लगपग तेना चौदा साल बीच जानतो बाद भी इस परिवार नो ओ इंसाफ ही नी मिलदा बलकि अपना जी सुखपाल सिंग जो की मार्या जा चुका होंदा है ए जिसनों कहन दे है उस दी रनिंग अराउंड हो रही होंदी है लेकिन दूसरे पास से 1998 दा ओ साल होंदा है जनों की गुर्णाम सिंग बंडाला नो बटाला देविच बटाला पुलिस यारी गुर्दासपुर पुलिस वल्नों गिरफतार कर ले जान दा है एक बहुती नाट की कटना करम होंदा है ते उस वक्त गुर्णाम सिंग बंडाला गिरफतार होंदा है जिस दा खुला सा कुछ सालां बाद होंदा है लागपाक साल 2007 दे आसपास आउंदे होंदे हां इस परिवार दा लड़ फढदेने करनल गुर्द्र सिंग संदू जिन दा जिकर में पहना कर चुक हैं अजीद सिंग पूले दे मामले वी किस तरीके ना करनल जीए संदू ने मालवे दे साब का फोजी ना फ्रेंट बना के ओ लड़ाई उस मोहिम नो विड़ देया ते पूले नो जेल दे अंदर ड़क्या चो करनल संदू ही इस परिवार दा लड़ फड़ देने इस कि 2007 वी चो लजान देने ते कामिया भी हुन देने 2007 आओ देन जाब तक इस पूरे मामले दी कमान करनल जीए संदू वलनो अपने हाथ विच लेली गई हुन दी है उस वक्त इस किसम दियां जिडिये खबना यना दोना मामले नो कोरेलेट करके मीडिया दे सामने दिये वी एक पासे ओ गुरुणाम सिंग बंडाला जिस दा एक एंकाउंटर SPD रोपड 1994 नो कर देने ते दूसरे पासे सुखपाल सिंग जो कि करो गायब है जिस मामले दे विच FIR, DDR कुछ भी नहीं है परिवार वाले उसनों लब रहे हैगे ने ते की सुखपाल सिंग ओ दे शक्स है जिसनों की गुरुणाम सिंग बंडाला कहके मारे गया क्योंकि गुरुणाम सिंग बंडाला जिन्दा सामने आ जन्दा है और अपना पूरा बयान भी दे दन्दा है ते वो पबलिक डुमेन दे विच भी होंदा है तराश दी होंदिये भी 2007 आउंदíयां पंज इसी दावी में पहला एक रिपोर्ट देविच 2007 तो लेके 2012 देविच ते 2012 तो लेके 2015 तक सुमेज सिंग सैनिदा जो दबदबा या तूती बोल दीया आठ साल उजदा जिकर कर चुका है। पंजाम मनुखी अधिकार कमीशन दा रुख किता जानदा है लगपक 2010 दे आसपास पंजाम मनुखी अधिकार कमीशन क्योंकि एक एक एप्ट केस होंदा है। पंजाब पुलिस या ओथों दीजडी स्थानक पुलिस गुर्दास पुर्दी सी उसने मुनास्ब नहीं समझया। 2013 अधिया पंजाब मनुखी अधिकार कमीशन होंदा है इस मामले नू रेफर करता है पंजाब दे डीजीप कोल ते सोचो उसवक्त पंजाब दा डीजीप कौन होंदा है। उसवक्त पंजाब दे डीजीप सुमेज सिंग स्थैनी हूंदे ने, जोकि परमराज सिंग उम्रा नंगल देही एक तूरू पिलिस पिरियर भी हूंदेने। एक खाना पूर्ती होंदी है, एक आईवाश होंदा है, IPS, ADGP से होता होंदेने, उन्हादी अगवाई हेट इस SIT नो बठाया जाना है, कुछ होर भी, दो होर अफसर भी इस सिट दा हिस्सा होंदेने, एक चंगी वेल पावर्ड, हाई पावर्ड SIT ही इस नो क्या जा सकता है, लेकिन ए SIT टक्रीबन तिन साल लगा देन दिया थे, उन्हा तिन साला दे दोरान करणल जीयसंदू या फिर सुखपाल सिंग दे परिवार नो समझ आ चुका होंदा है, वी इस मामले दे विच हुन हाईकूर दा दरवजा खड़काउना पैना है, एक गलबात एक गुहार ओ पहला मनुख्य दिकार कमीशन दे सामने भी लगातार ला रहे हुन देने, इस मामले दी CBA जाच दी, ओ लगातार मांग कार रहे हुन देने। इस मामले दे विच उनने इनसाफ दी गुहार लाई, अपने परिवार, अपने जी नू लबन ली, एक बिचारा परिवार दरदर पटकदा रहा थे, बाईस साल तक इस दी सुनवाई नी हुन दी ते, जदो मामला हाई कोड तक पहुंच चुका हुन दा है, उस वक्त पंज हुन दी है, उस तो वड़ी हासों ही नी तरास दी है, उसनों बयान करना मैनों थोड़ जी शरम भी आ रही है, क्योंकि पंजाब दे जड़े डीजीपी उस वक्त हुन दे ने, 2016 दी अपा गाल कारना उस वक्त जाहरी तौरते सुमेश सिंग से नी हाट चुके हुन दे ने, सुरेश अरोडा डीजीपी बन चुके हुन दे ने, एक हासों ही ना पूरी गाल बात है, वी एक मामला जिस विच की एक SIT बन दी है, जो की ADGP IPS सहोता दे हेट बन दी है, उस तो बाद पंजाब बोले जड़े फयार दर्ज कार लें दी है, इस मामले दे भी जड़ी SIT अग ये तिन छोटे-छोटे इंस्पेक्टर ते DSP लेवल दे जड़े अधिकारी है, उननों उस SIT दादा करता तरता बनाता जानता है, उस SIT जिसने जांच किस दी करनी हुन दी है, जांच करनी हुन दी है परमराज सिंग उमरानंगल साब दी, परमराज सिंग उमरानंगल उस आईजी परदर ते हुनते ने, वो कमिशनर लेवल ते पहुंचे हुनते ने, जो केड़ा DSP, केड़ा SHO, केड़ा CIA स्ताफ दाइन चार्ज, एक आईजी लेवल दे अधिकारी दी, दिखलाफ जांच कर लेगा, जो ये बहुत ही तरास दी है, इस सिस्टम दी तरास दी है, 2016 2016 दे विच कौन DGP सी, पंजाब पुलस दा, कौन मुखी सी, पंजाब दा, चीफ मिनिस्टर कौन सी, इन लोकों तो सवाल बन दे सीगे, इन मामला हाई कोट दे विच भी सी, लेकिन हाई कोट ने हजे तक एथे इंटरफेर नहीं किता सी, हजे तक मामला पुलस बनों अपने एक आईजी दे खिलाफ जांच करनगे, इस तो बड़ा मखौड आपांत की सिस्टम दा, बनदा होया वेख सकते हैं, लानत है हो जी पुलस दे होते हैं, लानत है हो जे पुलस मुखियां होते हैं, जिना ने इस किसम दी, इस पूरे मामले दी बारीकी नों ही समझा बाइस साल एक परिवार नों इंतजार करना पया, एक F.I.R. रिजिस्टर करन ली, एक फेक एंकाउंटर दा मामला सी, मर्या होया जड़ा वक्धवादी लीडर सी, या जड़ा भी लीडर सी, ओ अपने आपने आपनों जूंदा दास के पब्लिक डुमेन ने चांदा है, ए लेकिन इस मामले दे विच, ADGP सहोता दी सिट बाण दी है, उस तो बाद जड़ों F.I.R. रिजिस्टर करन ली, ADGP सहोता कहन देने, उस तो बाद एक छोटी सिट बाण जन दी है, जो कि होर भी छोटी हों दी है, तो अग्गे की होंदा, अग्गे इस मामले दे विच, 2019 आ सरकार बदल चुकी होंदी है, 2017 दे विच, Captain Amrinder Singh दी सरकार आ चुकी होंदी है, Congress दी सरकार आ चुकी होंदी है, सुमे सिंग सेनी ते परमराज सिंग उम्रानंगल आउट आफ फेवर होंदेने, नमी सरकार या नमी political dispensation उना दी फेवर दी नहीं होंदी, चो उस हला दे विच एफीडेविट, 2019 दे विच, परमराज सिंग उम्रानंगल लो, इस मामले दे विच, जो की हाइकोट भी चल रहा होंदा है, उस दे विच एफीडेविट बड़ा ही साफ सुथरा जा देता जाना भी, मैं इस मामले ज कुशनी कीता, तो इस मामले दे विच, केडियां केडिय अपना सब जान दे है, ADGP सहोता जदो 2013 विच उना दी सिट बन दिया है, उस तो बाद ओ जदो रिपोर्ट दन दे ने, उस रिपोर्ट दे विच कोई पुखता काल दी हूंदे, सिर्फ ही किया जान दा है, विच इस मामले दे विच अपना हल्फ नामा दन दे ने, उस मामले दी पड़ताल नू हर्याना पुलस नू देता जावे, ते हर्याना पुलस दे विच वी ओ अफसर इस मामले दी जान्च करे, जो रैंक विच मेरे नालो उच्चा होए, यानि कि IG, उस वक्तो IG सन, IG नालो उच्चा होए, इन्हों मैं की समझा, इक परिवार ने 22 साल ल देती गई, ओ बचारे केंदेरे साटी जांच CBA नू दे दो, जिमी सरकार बदली 2017 विच पुलिटिकल सिस्टम बदल आता, उम्रा नंगल साब ओही मंगा दोहरा रहे सी, जो कि सुखपाल सिंह दा परिवार दोहरा रहा रहा सी, परमराज सिंह उम्रा नंगल ही कह रहे ने जांच नू हरे अना पुलिस नू दे दो, अफसर मेर तो उतले और देदा होगे, ताकि उतले प्रेशर ना होगे, बहुत चंगी गाल है, परमराज सिंह उम्रा नंगल कह रहे ने जांच CBA नू दे दो, क्योंकि मैंनू ये डार है, मैंनू अथे पोलिटिकली विक्टमाइ तो जांच करानी जादा मुनासिब लागनी शुरू होगी, बेरहाल 10 अप्रेश नू परमराज सिंह उम्रा नंगल दा एफिडेविट होंता है, ते 11 अप्रेश नू पंजाव अते हरेना हाई कोड दा जड़ा मान योग बेंच होंता है, वो इस मामले दे वीच एक होर SIT ब ने, सो दो ADGP ते एक DGP दी अगवाई हेट एक नमी सिट बनाई जानती है, इस मामले दी एक चौथी सिट है, पहली इंवेस्टिगेशन डिएजी रोपर ने किती, दूसरी इंवेस्टिगेशन IPS से होता ने किती, तीसरी जड़ी इंवेस्टिगेशन या SIT सी होता वाली, ओ DSP लेवल गुर्दासपूर ते बटाला लेवल ते स्थानक जड़ी सिट बन दी है, ते चौथी जड़ी सिट है, ओ SS चटोपाद्य है दी सिट बन दी है, इस दोरान गुर्णाम सिंग बन डाला बैठा अपने बयान दे रहे है, हुन मौजोदा पोजीशन है भी SS नहीं पुझ्जा है, इस मामले दे वी चगला जड़ी कोड़ी डेट है, क्योंकि साड़ीयां सिट्टा भी कितना किते डालता ना मूँ बेखनी है, वी हाई कोड़ी हो डेट है, और नो यह नहीं लागदा भी मामले नो सी पहला भी निप्तारा कर सेता है, लेकिन और नो ल तुझा परमराज सिंह कुम्रा प्रहां involvement, तुच झालें नो बॉड़ी कोड़ी यह संदमानत किता जा रहे हैं, तो आपकान सो और पूर गृरी सणओरी कार सेफसी सब्स्सक्दारा भी कैसा लजिता जा लेकिन पूरी संभाज में से तुच उषचि अधा प्रतिंग अद मजुदा सिट ने सिटा कड़िया है कि उस मामले दे 1994 दे उस एंकाउंटर गुर्णाम सिंग मंडाला दे एंकाउंटर दे मुतलक जिन्नावे रिकॉर्ड है क्योंकि पुलिस ने अपने रिपोर्ट दे थी पुलिस ने इस मामले दे एक अंट्रेस रिपोर्ट रोपड दी अदालत विच दर्ज कराई सी शामल कराई सी लेगिन आज ओंट्रेस रिपोर्ट नाता रोपड़ दी अदालत दे विच एक्जिस्ट कर रही है जो डिस्टिक अटाउर्णी है कि ने इस पूरे मामले दे यानि कि रोपड़ दे जले स्थानक डिस्टिक अटाउर्णी उनना ने मना करता भी ऐसी कोई भी अंट्रेस रिपोर्ट या ऐसा कोई भी केस या उस दी जांच साड़े रिकॉर्ड ते नहीं है ते जड़ा हस्पताल है जित्थे कि उस बॉड़ी नूँ डिस्पोज आफ किता गया उस तो बाद इंकाउंटर मुकावले तो बाद उस बॉड़ी दे ना जो भी पोष्ट मॉटम या जो भी विदी आरवाई 222 सियो पाई गई उस अस्पताल दे विच्चों भी रेकॉर्ड गायब है तो डिस्टिपोट आ पने विच्चों अडालता दे विच्चों इस रेकॉर्ड रुत रांब जबॉड अपक बई नंगल दी अगवाई हेट जना दे बेस उते उन्होंना बोड मेले हुंदे न कराया गया हो ऊस्ते सारे रिकॉर्ड नो खुर्दबुर्द करके उसनों गायब करता जानता है ते आज सेटे ही कह रही है चटोपाद्य होना दे सेटे इस साफ ता चया रही है कि उस साला दर्श उस परिवार्दा हो चुका है, तो 27 साल बाद भी हजे तक इना अफसरां दे खिलाफ इना केसां दे विच कोई कारवाई नहीं, बेशक पर ठीक है, बेद भी दे मामला या फारिंग केस दे विच परमराज सिंग उम रानंग उनों गरफतार किता गया, रानू जेल भी डीजीपी सन केड़े, ऐसे होम मिनिस्टर सन केड़े, ऐसे मुख मंतरिया, डेप्टी चीफ मिनिस्टर सन जिनने अजी है, किरदार वाले अफसरानों बड़े-बड़े ओदे ना नमाजया, एक टेलिंग कॉमेंट है साड़ी, इस पूरे जुडिशल सिस्टम दे उते, तो बाद दे विछ प्रास दिये देखो, उम्रा नंगल ओहीं मंगा कर रहे सी, जो कि सुखपाल सिंग दा परिवार कर रहे सी, हलात बदल देने, एक सरकार बदल जन दिया, पुलिटिकल रंगत बदल जन दिया, क्योंकि साड़ी पुलिस जड़ी है, ओ हाईली पुलिटिसाइ तरदी हुंदी है, एक ठंडे होके बैठे रहे सी, जो कुछ जो मिस हैंडलिंग कोर्ट को पुरे चौंक दे विछ हुई भैवल कुलाच जी में गोली चली, या फिर होर जो कुछ भी हुंदा है, तो बाद ही नपला गया हुंदा, इना नो रोकता गया हुंदा, इना नो पुलिस अक्षिन ना देख दे या फिर एना अफसर ना दे होर जड़े घड़े गोड़ियां चलनी है, या सिंगा नो मारते होई ना वेख दे, एक सिस्टम है, इक इक स्पारल है का भी एक गलत काम, एक गलत अफसर नो अपाँ शैद नने है तो गम अगे वदा वदा वद जाके अपने गले दी फंदा बान जानता है, ओधी फांसी बान जानता है, ओही कुछ कई पुलिटिकल पार्टियां देनाल होया, अकालियां देनाल ओही होया, ते एक क्यान देविच की गुरेश होना चाहिए था भी परमराश सिंग, उम्रानंगल, या फिर ओधे जड़े दलबीर कौर जिनाने की इस पूरे केश देविच 27 साल बाद, 27 साल भी तंदो बाद भी हार नहीं मनी है, इस लोग लड़ रहे हैं, बेशक इना लोका नों कई 13-14 साल इंसाफ दी, एक छोटी किरण भी नज़र नहीं आई, क्योंकि कुछ सुन ही नहीं रहा सीगा, लेकिन उस किरण दे आन तो बाद भी, उस आस दे जागण तो बाद भी इननों करीबन डेड़ होर दहाका, एक लंबी चोड़ी लड़ाई, अज भी लड़नी पैरी है, आज दी से टकिनी गंबीर है, अज भी इननों इनसाफ मिलेगा, नहीं मिलेगा, अदालता दे विच्छो रि मामले दे रफ्तार क्यों तेज नहीं होनी चाहिए थे, एक स्पीडी ट्रायल या फिर एक फास्ट ट्रायक दे उते ट्रायल मुकमल करके, दुद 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 दे पानी दा पानी क्योंना कड़ जावे थे, जे ऐसे अफसर इस मामले दे दोशी ने थे, उननों सजामा क्य पाया गया हो सकता है, उस मामले दे विच, अदालत दे विच आज भी केस जा रही है, एक केस एक लाइब वायर है, होट वायर है, आज भी केस जूदा है थे, आजे भी इनसाफ नजर नहीं आ रहा, उमीद करांगे इस परताल तो तो नों भी कुछ नविया चीज़ां इस क पो तान्वाब।